हेलो गाइस, तो यहाँ हम फानुक में प्रोग्रामिंग सिंगल पैक ड्रिलिंग के लिए करना चाहते हैं, तो वो हम कैसे करेंगे। जैसे कि एक एग्जांपल हमारे पास अवेलेबल है कि जो हमने फर्स्ट वीडियो में होल किए थे उस पर हमें चैम्फर लगानी है। ओके, सो यहाँ पर वही सारी ड्राइंग हमारे पास अवेलेबल है कि 260 की एक पीसीडी हमारे पास अवेलेबल है। पहला होल है वो 30 डिग्री पे है, दूसरा होल है वो 60 डिग्री पे है और जो तीसरा होल है वो 90 डिग्री पे है। इन पर हमें चैम्फर लगानी है। सो यहाँ पर भी हम G16 यानी पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम कमांड का यूज़ करेंगे ताकि हमें सिर्फ डिग्री के ही कोऑर्डिनेट देने हैं। जैसे कि यहाँ पर 30 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री। तो तुरंत ही मशीन अपने आप जो y में जो डिस्टेंस बनेगा, यहाँ पर कुछ x एंड y का डिस्टेंस बनेगा, वो अपने आप ही कैलकुलेट कर लेगा। हमें हमारा दिमाग लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप कैलकुलेट कर लेगा। सो चैम्फर लगाने के लिए हम कैसे प्रोग्रामिंग करेंगे उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास हेडर अवेलेबल है G21 यानी mm मिलीमीटर में हमें काम करना है, G90 यानी एब्सोल्यूट कोऑर्डिनेट सिस्टम, G15 यानी polar coordinate system off. Okay, so यहाँ पर हमने हेडर में ही वो कमांड का यूज़ कर लिया। पहले में हमने 8.6 का ड्रिल यूज़ किया था, ओके, डीप होल ड्रिलिंग के लिए। अगर वहाँ पर हम गलती से G15 code लगाना भूल जाए तो यहाँ पर हेडर में हमने ऑलरेडी लिखा हुआ ही है, सो कुछ गलत नहीं होगा। यहाँ पर G80, वहाँ पर भी हमने G83 can cycle का यूज़ किया था। सो अगर हम वहाँ पर कैंसिल कराना भूल गए होते तो यहाँ पर कुछ गलत होने की संभावना थी। सो इसलिए हमने हेडर में ही G80 code का यूज़ कर दिया। G54 यानी work coordinate system, G94 यानी mm पर मिनट। Now T2 यानी दो नंबर के टूल में फोर सिक्सटीन की चैम्फर कटर अवेलेबल है। सो उसकी मदद से हम चैम्फर लगाने वाले। एम सिक्स यानी tool change command, M three spindle clockwise. यहाँ पर हमने हमारे कटिंग पैरामीटर दिए कि भाई स्पिंडल स्पीड होनी चाहिए two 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 feed four hundred M M पर मिनट में होनी चाहिए। जी फोर्टी थ्री कमांड का यूज़ करना हमें भूलना नहीं है, वरना जो मशीन है वो टूल की लेंथ रीड ही नहीं करेगा। Okay, so G forty three G zero Z two hundred tool को हमने टू हंड्रेड पे लाके खड़ा कर दिया। यहाँ एच टू, एच टू यानी हमने टी टू टूल नंबर दो में जो टूल की लेंथ थी वो एच टू में सेव थी। सो जी फोर्टी थ्री कमांड की मदद से एच टू में जो टूल लेंथ की वैल्यू होगी वो अभी मशीन रीड कर लेगा इस ब्लॉक में। नाउ आगे बढ़ते हैं। अभी हमने जी सिक्सटीन कमांड का यूज किया। जी सिक्सटीन यानी polar coordinate system off. G sixteen की मदद से हमें क्या करना है, सिर्फ जो डिग्री के कोऑर्डिनेट है वही हमें इनपुट करना है in in form of Y. Y के साथ जो भी हम कोऑर्डिनेट देंगे वो अगर हम यहाँ पर डायरेक्ट ही डिग्री में ही देना चाहते हैं तो वो जी सिक्सटीन कमांड की मदद से हम इजीली कर पाएंगे। ओके, वरना हमें एक्स एंड वाई दोनों के कोऑर्डिनेट निकाल के हमें प्रोग्राम बनाना पड़ता है। एक्स में कुछ ये डिस्टेंस है, वाई में कुछ ये डिस्टेंस रहेगा, क्योंकि होल यहाँ पर अवेलेबल है। अगर ड्राइंग हमारे पास कुछ इस तरह से होगा, यहाँ पर भी अगर 30 डिग्री पे एक्स एंड वाई के कुछ यहाँ पर समथिंग समथिंग यहाँ पर कोऑर्डिनेट बनेंगे, राइट। सो वो हमें निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसी की वजह से हम जी सिक्सटीन कोड का यूज़ कर रहे हैं। डायरेक्ट ही जो पीसीडी है, पीसीडी की आधी वैल्यू, यहाँ पर पीसीडी है 260, ओके, सो अगर रेडियल डिस्टेंस देखा जाए तो वो हो जाएगा 130, यानी 260 डिवाइडेड बाय 2। सो हमारे पास y का डिग्री में कोऑर्डिनेट अवेलेबल है वो है 30। सो मशीन अपने आप ही जो यहाँ पर x एंड y का कोऑर्डिनेट जो भी बनेगा वो रीड कर लेगा। सो हमारे लिए झंझट ओछी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी। सो हमें क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर जो x यानी जो रेडियल डिस्टेंस बनेगा 260 डिवाइडेड बाई 2 यानी 130, सो x 130 and y 30। सो तुरंत ही हमारा जो मशीन है, फानुक कंट्रोलर है, वो अपने आप समझ जाएगा और कुछ यहाँ इस पोजीशन पे आके रुक जाएगा। मशीन समझ जाएगा अपने आप ही कि यहाँ पर जी सिक्सटीन कोड यानी कि पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम का यूज़ किया है भाई इन्होंने, और x one thirty and y thirty. So हमें पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के मुताबिक जो कोऑर्डिनेट क्रिएट होगा वो मशीन अपने आप कैलकुलेट करके यहाँ इस पॉइंट पे आके रुक जाएगा। ओके, सिंपल सी बात है। Now G zero Z fifty, तो ये रिट्रैक्ट प्लेन हो जाएगा। जो टूल है वो जी ज़ीरो टू हंड्रेड हमने यहाँ पर दिया हुआ था, वहाँ से वो रैपिड में आके जेड फिफ्टी तक रुक जाएगा। एंड जो कोऑर्डिनेट रहेगा वो X one thirty Y thirty, यानी वो इस पॉइंट पे आके रुकेगा जेड फिफ्टी पे, राइट। नाउ यहाँ पर हमने कैन साइकिल का यूज़ किया है। यहाँ पर जो कैन साइकिल जी एटी वन है, जी एटी वन यानी सिंगल पैक के लिए कैन साइकिल का यूज़ किया जाता है कि डायरेक्ट ही वो फाइनल डेप्थ पे जाके टूल रुकेगा। जी एटी वन एक्टिवेट हो जाने के बाद हमें फाइनल डेप्थ देनी है कि फाइनल डेप्थ है तीन एम एम, सो टूल तीन एम एम पे जाके रुकेगा, फीड में जाएगा। आर फाइव यानी सेफ्टी डिस्टेंस। सो सबसे पहले टूल है वो जेड फिफ्टी से रिट्रैक्ट, यहाँ पर जेड फिफ्टी हमने लिखा, फिर वो रैपिड में जी ज़ीरो जेड फाइव तक आके रुकेगा, राइट। उसके बाद वो जी ज़ीरो वन फीड में जाएगा, फीड हमने ऊपर इनपुट की हुई है, G zero one Z minus three पर जाएगा फाइनल डेप्थ तक। फिर से वो जी ज़ीरो Sorry G zero Z five पर आके रुकेगा। एंड उसके बाद अगर देखा जाए तो जो रिट्रैक्ट प्लान है यहाँ पर Z fifty हमने जो वैल्यू है, तो यहाँ साइकिल के ऊपर हमने जो भी Z की वैल्यू दी होगी वो रिट्रैक्ट वैल्यू को समझ के वो सेकेंड होल में शिफ्ट होगा। सो जी ज़ीरो जेड फाइव के बाद वो आ जाएगा G zero Z fifty and then वो आगे दूसरा कोऑर्डिनेट रीड करेगा यहाँ पर Y sixty. Okay, so Y क्या हो जाएगा, यहाँ पर है वाई सिक्सटी हमारा। So X one thirty and Y sixty, so ये कोड रीड कर लेगा और टूल यहाँ जेड फिफ्टी एम एम के डिस्टेंस पे रुकेगा और फिर से ये जेड फाइव आएगा, फिर जेड माइनस थ्री वो फीड में जाएगा, फिर से वो रिट्रैक्ट करेगा जेड फाइव में, फिर जेड फिफ्टी चला जाएगा। कुछ इस तरह से दूसरे Y six Y ninety coordinate पे शिफ्ट होगा और फिर से यही प्रोसीजर स्टार्ट कर देगा। नाउ हमें क्या करना है कि भाई सबसे पहले तो कैन साइकिल हमने जो ऑन की थी जी एटी वन उसको हमें कैंसिल कर देना है, यानी जी एटी कमांड का यूज़ करना है। उसके बाद जो पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम ऑन किया था उसे जी फिफ्टी से कैंसिल कर देना है। M nine, M five, M nine and G zero Z two hundred and M thirty यहाँ पर हमने दिए दिया, क्योंकि अब हम हमारा थर्ड टूल पाथ एक्टिवेट करेंगे, उसके बारे में हम बात करेंगे। And all the best guys.